Hello guys, welcome back to my channel. तो गाइस, जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि बीते दिनों लखनीत फैमिली में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। साथ ही में कल मैंने एक वीडियो भी डाली जिसमें Ricky ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया कि Lakhan और Pie के बीच में जो कुछ भी फाइट चल रही है कमेंट्स में वो बंद हो जाए और वो चाहते हैं कि सब कुछ सॉर्ट हो जाए। उन्होंने ये भी लिखा कि मैंने ट्राई भी किया बहुत ज़्यादा पर दोनों ने नहीं सुनी मेरी। साथ ही Ricky ने ऑडियंस को समझाते हुए भी ये लिखा कि आप लोग ही समझा सकते हैं, क्योंकि उन्होंने बोला कि आजकल ऑडियंस की ज़्यादा सुनी जाती है घर वालों से ज़्यादा। लेकिन उसी बीच Ricky ने Lakhan और Neetu दोनों को ही unfollow कर दिया, जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं। साथ ही में Pie ने भी Lakhan को unfollow कर दिया है। तो गाइस, जहां Ricky Lakhan और Pie दोनों की लड़ाई को सॉल्व करवाने जा रहे थे, वहीं उसी बीच उन्होंने Lakhan और Neetu को दोनों को unfollow भी कर दिया है। तो जहां पर उनके फैंस भी बहुत ज़्यादा नाराज़ हुए कि वो जहां पर अपने दोनों को लड़ाई को शांत कराने जा रहे थे, उन्होंने खुद ही unfollow कर दिया है, जिससे ये पता चलता है कि पूरा रावत परिवार एक तरफ हो चुका है और Lakhan और Neetu को अलग कर दिया है। तो गाइज़, आपकी क्या राय है इस पे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और।